तो स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे एक और नई वीडियो में। और आज के इस वीडियो में आपको दिल्ली के सबसे सुंदर पार्क्स में से एक central park delhi लेकर आया हूँ, जो कि है Connaught Place में। तो यहाँ पे भी क्या है कि बहुत ही सुंदर यहाँ पे flower festival चल रहा है। तो मैं आपको पूरा flower festival दिखाने वाला हूँ इस वीडियो में और Connaught Place delhi के इस सेंट्रल पार्क का पूरा full tour देने वाला हूँ। साथ ही साथ यहाँ की timings, location सब कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो ये सब जानने के लिए आप इस वीडियो के अंत तक जरूर देखें और ऐसी ही और वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें अगर आपने नहीं किया तो। तो गाइस हम आ गए हैं दिल्ली के सेंट्रल पार्क और सेंट्रल पार्क की लोकेशन की बात की जाए तो वो होगी rajiv chowk Connaught Place Delhi में। यहाँ आने का सबसे नज़दीकी metro station भी आपको पड़ेगा rajiv chowk का। Rajiv chowk metro station के कई गेट्स हैं जहाँ से आप एग्जिट कर सकते हैं और बीच में आपको Connaught Place के दिख जाएगा ये सेंट्रल पार्क। तो ये जो NDMC flower festival है 9 और 10 मार्च 2024 को होगा, हर साल होता है ये। तो इस साल ये 9 और 10 मार्च 2024 को होगा। इसके अलावा यहाँ की जो timings हैं वो सुबह 10 बजे से लेकर शाम के 7 बजे तक। अच्छा, तो यहाँ सामने से एंट्री है सेंट्रल पार्क की और अभी यहाँ पे flower festival चल रहा है। ये देखिए कितना सुंदर तरीके से लिखा है, welcome to NDMC flower festival. तो इधर से एंट्री है, चलिए अंदर जाके देखते हैं क्या कुछ हमें देखने को मिलता है। और इस तरफ क्या देखिए कितने सुंदर तरीके से ये फूलों के पिलर लगाए हुए हैं, एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे है। मौसम भी काफ़ी बढ़िया है, spring season का टाइम है तो spring season के सेलिब्रेशन के लिए ये फेस्टिवल ऑर्गेनाइज़ किया गया। इधर यहाँ देखिए सेंट्रल पार्क की timings लिखे हुए हैं, विंटर 7 AM to 8 PM और समर टाइमिंग्स होंगी 6 AM to 8 PM। और ये मंडे के दिनों में बंद रहेगा, बाकी ये सब चीज़ें अलाउ नहीं है अंदर। तो ये बड़ा सुंदर सा गेट सा बनाया हुआ है NDMC flower festival का और मतलब जो खुशबू है वो भी बहुत अच्छी है। तो मैं एक्चुअली पहली बार ये flower festival देख रहा हूँ। दिल्ली में NDMC के द्वारा कई ऐसे फेस्टिवल्स को ऑर्गेनाइज़ किया गया है, तो उनमें से एक ये वाला flower festival है। यहाँ देखिए दो दो ईगल्स हैं और एक बड़ा सा दिया सा बनाया हुआ है, दिया ही है ना, हाँ दिया ही है। तो ये देखिए कितना प्यारा लगा है, बाज है बाज, कितना सुंदर तरीके से फूलों से बनाया गया, नीचे रंगोली भी बनाई गई है। तो ऐसे एनिमल बर्ड डिस्प्ले भी हैं जो आपको देखने को मिलेंगे, फ्लावर्स से बने हुए, फूलों से बने हुए। और एंट्री की बात की जाए तो एंट्री बिल्कुल फ्री है ये NDMC flower festival की। ये दूसरा वाला। तो सेंट्रल पार्क जो है दिल्ली का Connaught Place का, ये काफ़ी बड़ा पार्क है, गोल गोल चक्कर काट सकते हैं इस पार्क के आप। और इस वाले flower festival में आपको सबसे ज़्यादा फ्लावर एनिमल डिस्प्ले देखने को मिलेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं कितना सुंदर तरीके से बनाए हुए हैं गाय, सारी फूलों से सजाई गई है, अलग अलग फूलों से। और आगे हमें शेर दिख रहा है, इसके अलावा हमें मोर दिख रहा है यहाँ पे। और रास्ता बहुत ही सुंदर तरीके से बनाया गया है, देखिए सारा रास्ता ऐसे बनाया हुआ है। और इस तरफ ये जो देख रहे हैं ये मोर है।
100 रुपये की चाय पिला दी।
अलग अलग फूलों से बनाया गया। अब आगे यहाँ पे है शेर, ये रहा शेर। <laughs> इसका जो मुंह है ना वो बोरी से बनाया गया, देखिए बोरी से बनाया गया। कितना सुंदर तरीके से पूंछल से लेके जो मुंह है इसका बहुत सुंदर तरीके से बनाया गया। ना सिर्फ ये साइड साइड के एरिया, बीच बीच के एरिया को भी बहुत ही सुंदर तरीके से बनाया गया। देखिए किस तरीके से लाइंस में फ्लावर्स लगे हुए हैं। बीच में शायद एक स्टेज एरिया भी है, तो वो भी आपको दिखाएंगे इस वीडियो में। अलग अलग फूल आपको देखने को मिलेंगे। स्प्रिंग सीजन बेस्ट टाइम है यहाँ पे आने का। इधर देखिए कितने सुंदर तरीके से फ्लेमिंगो बनी हुई शायद। ये देखिए कितना बढ़िया तरीके से दो दो फ्लेमिंगो लग रही है मेरे को। सारा स्क्रीन है, फ्लेमिंगो है, पता नहीं, लेकिन वाटर बर्ड है ये कोई। आपको क्या लग रहा है ये? क्या लग रहा है ये आपको? क्या लग रहा है आपको ये? मतलब इसका जो सींग है ना, ब्लैक बक नहीं होता जो ब्लैक रंग का होता है, बिल्कुल वैसे है। और अब इसके बाद यहाँ आगे देखिए कितना सुंदर तरीके से गमलों से ये बनाया गया, ट्री सा बनाया गया बहुत सुंदर, वाइट रेड और पिंक फूलों से। बीच में भी काफ़ी सुंदर लग रहा है। बहुत ही बड़ा गार्डन है, बहुत ही बड़ा गार्डन है। और सेंट्रल पार्क के बिल्कुल बीचों बीच आपको एक बड़ा सा भारत का झंडा दिख जाएगा। और इस तरफ यहाँ पे एक बहुत ही सुंदर एरिया बना रखी है, अंदर जा सकते हैं आप। आगे भी एक ऐसे ही है। अच्छा, तो ये लैंडस्केप गार्डन है, यहाँ पे लिखा हुआ है ये लैंडस्केप गार्डन है। अंदर देखते ही आपको एक बहुत ही सुंदर लैंडस्केप देखने को मिलेगी। जैसे वहाँ पे वाटरफॉल है, इधर आप बैठ सकते हैं। मैंने देखा सबसे बढ़िया flower festival या कोई भी फेस्टिवल हो, सबसे बढ़िया वाला फेस्टिवल जो स्प्रिंग सीजन में सेलिब्रेट किया जा रहा है NDMC के द्वारा दिल्ली में, सबसे बेस्ट वाला यही है। तो एक्चुअली ये जो आप देख रहे हैं हैंगिंग बास्केट्स हैं, इसका नाम हैंगिंग बास्केट्स है। इधर लिखा हुआ है हैंगिंग बास्केट्स। कुछ छोटी छोटी हैं और कुछ बड़ी बड़ी हैं। आगे में एक तितली देखने को मिल रही है और एक बड़ा सा जिराफ भी देखने को मिल रहा है। तो इनके साथ भी अपनी फ़ोटो क्लिक करवा सकते हैं आप।
आगे जाके देखते हैं क्या कुछ देखने को मिलता है। तो ये वाला जो एरिया है ये है सीजनल फ्लावरिंग पोटेड प्लांट्स का। अच्छा, ये तितली बनाई हुई है कितनी सुंदर तरीके से, लग रही है ना काफ़ी सुंदर तितली। ये सारे सीजनल फ्लावरिंग प्लांट्स हैं। इस तरफ चलते हैं। यहाँ सामने आप देख सकते हैं कितना सुंदर तरीके से फूलों का डिस्प्ले किया गया। कितने सुंदर फूल हैं यहाँ पे, पर्पल हो गया, येलो हो गया। और ये सामने जो आप देख रहे हैं ये ट्यूलिप्स हैं। और इधर भी देखिए कितने सुंदर तरीके से बनाया गया सेमी सर्कल सा। तो अलग अलग जगह दिख जाएंगी जहाँ पे अपनी फ़ोटो क्लिक करवा सकते हैं। ये भी बहुत ही बड़ा एरिया है जहाँ पे आपको फ्लावरिंग प्लांट्स दिख जाएंगे। अच्छा, तो उधर एक और डिस्प्ले दिख रहा है ना। और इस तरफ देखिए कितने सुंदर तरीके से चिड़िया बनाई गई है, लग रही है ना सुंदर चिड़िया काफ़ी। यहाँ पे लिखा हुआ है India on moon created history. अच्छा, तो ये चंद्रयान 3 को दिखाने के लिए बनाया गया बहुत सुंदर तरीके से। और एक और ऐसा डिस्प्ले सा लगा हुआ है, फ्लोरल डिस्प्ले। कई हैं, मैं देखते हैं आगे जाके। ये चंद्रयान 3 है और ये सारे फ्लोरल पिलर्स हैं। तो आगे यहाँ पे जो डिस्प्ले किया गया ये है प्रोटेक्ट नेचर सेव अर्थ। अच्छा, तो ये प्रोटेक्ट नेचर को डिस्प्ले करने के लिए बहुत सुंदर तरीके से बनाया गया। सच में बहुत ही सुंदर flower festival है। गार्डन ऑफ फाइव सेंसेस वाले flower festival से भी ज़्यादा सुंदर है ये। तो इधर यहाँ पे डिस्प्ले किए गए कैक्टाई और बाकी पौधे। अब आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए कितना सुंदर सा ब्रिज है, ये परमानेंट ब्रिज है। आप जब मर्जी आएंगे सेंट्रल पार्क में आपको ब्रिज देखने को मिलेगा। इसके नीचे से पानी भी बहता है, बट अभी के टाइम पानी बह नहीं रहा। और एक ये पुल है, एक दूसरा पुल उस तरफ भी है, सेम सेम पुल है ये। रंग बिरंगे पुल आपको देखने को मिलेंगे ऐसे दो दो। ये देखिए कितना सुंदर है। और ये बहुत सुंदर लग रहा है। देखिए तीन तीन कितने सुंदर तरीके से रेड हार्ट्स बनाए हुए हैं। ये देखिए तीन कितने सुंदर हार्ट्स हैं, दिल बनाए हुए हैं बहुत सुंदर तरीके से। तो ये भी आपको साइड पे देखने को मिलेंगे सेंट्रल पार्क में। बीच में खड़े होकर अपनी फ़ोटो क्लिक करवा सकते हैं आप।
मतलब मैंने कई जगह पे दिल्ली के फेस्टिवल में एक हर्ट देखा होगा, दो देखे होंगे, बट यहाँ तो तीन तीन है और काफ़ी बड़े साइज़ भी है इनका। तो धीरे धीरे करके इधर के आपको दिखाते हैं जो जो प्लांट्स हैं। तो ये सारे अलग अलग टाइप के कैक्टस हैं, कंडे लगे हुए हैं इन सब पे, कुछ बड़े हैं कुछ छोटे हैं। ये एलोवेरा टाइप का लग रहा है। <laughs> ये देखिए अलग अलग साइज़ में हैं सारे के सारे। ये तो डेजर्ट में देखने को मिलता है। ये सारे अब बोनसाई हैं, बोनसाई सारे के सारे कुछ बड़े साइज़ के हैं और कुछ छोटे साइज़ के हैं। तो ये बोनसाई की मेंटेनेंस भी बहुत मुश्किल होती है, काफ़ी ध्यान रखना पड़ता है इनका, और कॉस्टली भी होते हैं काफ़ी। इसके अलावा यहाँ आगे एक बोटल गार्डन आपको देखने को मिलेगा। ये देखिए ये बोटल गार्डन है। बोतल के अंदर देखिए कैसे डिस्प्ले किए गए हैं ये पौधे वगैरह, और ये बहुत सुंदर तरीके से जैसे किसी को देते नहीं है वो डिस्प्ले किया गया, फ्लोरल डिस्प्ले कह सकते हैं। और ये तो मेरे को बैम्बू लग रहा है, बैम्बू के अंदर रखे हुए हैं फूल। ये एरिया भी आपको दिख जाएगी सेंट्रल पार्क में। फिर इस तरफ आपको फोलियाज प्लांट्स देखने को मिलेंगे। ये भी काफ़ी बड़ी एरिया है फोलियाज प्लांट्स की, और इस पेड़ के नीचे आप बैठ भी सकते हैं। ये जो सामने पेड़ देख रहे हैं, साफ़ सुथरा पार्क मैंने देखा काफ़ी। अच्छा, तो ये एग्रीकल्चर रिलेटेड चीज़ों को डिस्प्ले किया गया, एग्रो प्रोडक्ट्स हैं, ये गार्डन में काम आने वाली चीज़ें हैं, तो ये चाहें तो ख़रीद भी सकते हैं आप। और आगे यहाँ पे ग्रीनिश नर्सरी है, छोटे छोटे ले सकते हैं गमले टाइप। प्राइस लिखे हैं देखिए 300 का। अच्छा, तो इस तरफ भी आपको और ज़्यादा ऐसे डिस्प्ले करने के लिए या ख़रीदने के लिए भी दिख जाएंगे नर्सरी या कोई प्रोडक्ट्स हो गए गार्डनिंग रिलेटेड। तो यहाँ पे अलग अलग टाइप के बोंगनविलिया देखने को मिल जाएंगे आपको। और इस तरफ यहाँ एक और फ्लोरल डिस्प्ले है, और ये वाला है एलिफेंट का। ये देखिए लग रहा है ना काफ़ी बढ़िया।
तो सेंट्रल पार्क के अंदर आपको बहुत सुंदर फाउंटेन भी देखने को मिलेंगे। ये देखिए इस तरफ ये फाउंटेन लगाया गया है, पर इसकी टाइमिंग का अभी मेरे को पता नहीं। और इस तरफ यहाँ बैठने के लिए एरिया बना रखी है, ये देखिए ये बीच में स्टेज एरिया है इस तरफ, और ये सारा सीटिंग अरेंजमेंट है। तो इसी ये देखिए कितना सुंदर डिस्प्ले है, ये फूलों से सजाया गया, ऐसा लग रहा है जैसे वो होता नहीं श्रीनगर के ट्यूलिप गार्डन्स, बिल्कुल वैसे लग रहा है, बहुत ही सुंदर। तो इसके चारों तरफ देखिए कितना सुंदर तरीके से फ्लोरल डिस्प्ले किया हुआ है। ये स्टेज एरिया के बिल्कुल पीछे है और जो पाथवेज हैं बहुत ही सुंदर तरीके से बनाया गया है। ये देखिए कितना सुंदर रास्ता बनाया हुआ है पिंक पर्पल कलर्स में। और इस तरफ ये देखिए ये सारा का सारा एरिया मैंने आपको दिखाया था। और इधर भी आप फाउंटेन वगैरह देख सकते हैं, पता नहीं ये चल रहे हैं नहीं चल रहे, बट शाम के टाइम अगर ये चलते हैं तो आपको बहुत सुंदर लाइटिंग भी देखने को मिलेगी इनके साथ में। तो ये जो सारा सेंट्रल पार्क Connaught Place का flower festival था, मैंने सारा दिखा दिया आपको इस वीडियो में। ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें अगर आपने नहीं किया तो।